आज हम लोग इस वेबसाइट का shopping cart page को डिज़ाइन करेंगे एंड ऑल्सो PHP के मदद से इस पे कैसे आइटम ऐड कर सकते हैं वो सीखेंगे। तो अभी देखिए हम लोगों का shopping cart page पे कोई आइटम नहीं है। अब हम लोग इसमें आइटम ऐड करेंगे। तो हम लोग प्रोडक्ट पेज में जाएंगे। अब यहाँ पे हम लोग कोई भी आइटम ऐड करेंगे, जैसे हम लोग ये आइटम बाय now पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक पॉपअप विंडो आएगा जिसमें लिखा है आइटम एडेड। ओके पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कार्ट सेक्शन पे हम लोगों का वन आइटम दिखा रहा है, तो हम लोग कार्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों का एक आइटम ऐड हो गया। यहाँ पे इसका टोटल बिल भी आ गया। अब हम लोग दूसरा आइटम ऐड करेंगे। अब हम लोग नीचे जाएंगे। यहाँ पे देखिए इस प्रोडक्ट पे हम लोग क्लिक करेंगे। तो इस प्रोडक्ट पे क्लिक कर तो इस प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ऐड टू कार्ट, इस बटन पे हम लोग क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आइटम एडेड आ गया। हम लोग ओके पे क्लिक करेंगे। तो अब देखिए हम लोगों का कार्ट सेक्शन पे दो आइटम आ गया। तो हम लोग कार्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों का दो आइटम ऐड हो गया और दो आइटम का टोटल बिल यहाँ पे आ गया। हम लोग यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी या डेबिट कार्ड कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हम लोग दोबारा प्रोडक्ट पेज में जाए और इसी सोफ़ा आइटम को दोबारा ऐड करने की कोशिश करें, जैसे हम लोग बाय now पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम लोगों का नोटिफिकेशन आएगा आइटम ऑलरेडी एडेड, मतलब एक आइटम दोबारा ऐड नहीं होगा। अब मान लीजिए हम लोग किसी भी आइटम को रिमूव करना चाहते हैं, तो हम लोग ये रिमूव बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए आइटम रिमूव्ड। अब देखिए एक आइटम रिमूव हो गया। अब हम लोग इसे भी रिमूव कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों का टोटल ज़ीरो आ गया।
हाय, मैं हूँ प्रसेनजीत देवनाथ। Pro School में आप लोगों को स्वागत है। इस चैनल में आप लोगों को टेक्नोलॉजी एंड बिजनेस रिलेटेड सारे एजुकेशन मिलेगा जो आपका कैरियर बिल्डिंग में बहुत मदद करेगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए लेट्स स्टार्ट।
पहले PHP कोड रन करने के लिए हम लोगों का जैम्प या वैम्प सर्वर इंस्टॉल करना पड़ेगा और हम लोगों का सारा कोडिंग सी ड्राइव में वैम्प 64 फोल्डर के अंदर डब्ल्यू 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 फोल्डर के अंदर यहाँ पे करना है। हम लोग यहाँ पे एक फोल्डर बना लिए Pro School shopping cart, इसके अंदर हम लोग सारा PHP लिखेंगे। तो हम लोग यहाँ पे हमारा इमेज और CSS पेज को कॉपी कर लिए और हम लोग पहले जो home page, product page, single product page dot H T M L पे बनाए थे उसको बस डॉट पी एच पी कर देंगे। और PHP पेज में सबसे ऊपर इतना PHP कोटेशन डिक्लेयर करना पड़ता है, तो हम लोग हर पेज में इतना डिक्लेयर कर देंगे। अब हम लोग चाहते हैं हम लोगों का ये जो बाय नाउ बटन है इस पे क्लिक करने पे हम लोगों का ये प्रोडक्ट कार्ड में ऐड हो जाए। तो इसके लिए हम लोगों को बाय नाउ बटन पे कोड लिखना पड़ेगा। तो इसके लिए हम लोग प्रोडक्ट डॉट PHP पे जाएंगे और यहाँ पे हम लोगों का बाय नाउ बटन पे हम लोग एक टाइप ऐड कर देंगे। इसका टाइप होगा सबमिट, क्योंकि ये बटन जब प्रोडक्ट का डिटेल सबमिट करेगा तब हम लोग इसे कार्ड में देख पाएंगे। अब हम लोग बटन का एक नाम दे देते हैं ऐड टू कार्ट। अब देखिए ये बटन तब काम कर पाएगा जब ये फॉर्म के अंदर रहेगा, क्योंकि डेटा सबमिट फॉर्म के अंदर ही होता है। तो हम लोग पूरा प्रोडक्ट को एक फॉर्म के अंदर ले लेते हैं और फॉर्म का एक्शन होगा manage cart dot P H P, यानी ये जो डेटा सबमिट करेगा ये manage dot P H P में जाएगा और इसका मेथड होगा पोस्ट, ताकि ये URL पे ना दिखे। अब देखिए हम लोग बटन टाइप सबमिट तो दिए, लेकिन यहाँ पे कौन सा डेटा सबमिट होगा वो हम लोग नहीं दिए, इसलिए हम लोग एक इनपुट टाइप हिडन ले लेंगे जिसका नेम हम लोग दे देंगे आइटम नेम और इसका वैल्यू होगा जो प्रोडक्ट का नाम होगा। तो हम लोगों का यहाँ पे प्रोडक्ट का नाम है सॉफ्ट सोफा, तो हम लोग वैल्यू दे दिए सॉफ्ट सोफा। अब हम लोग और एक इनपुट टाइप हिडन ले लेंगे जिसका नाम होगा price और जिसका वैल्यू होगा यहाँ पे प्रोडक्ट का जो price रहेगा, यहाँ पे हम लोगों का प्रोडक्ट का price है वन थाउजेंड, तो यहाँ पे वैल्यू होगा वन थाउजेंड। यानी हम लोगों का बटन पे क्लिक करने पे हम लोगों का आइटम का नेम सॉफ्ट सोफा और price वन थाउजेंड वैल्यू पास होगा और ये वैल्यू पास होके मैनेज कार्ट PHP पे जाएगा। अब यहाँ पे देखिए हम लोग अभी तक पहला प्रोडक्ट के लिए किए, अब हम लोगों को हर एक प्रोडक्ट के लिए ये कोड लिखना पड़ेगा क्योंकि हर एक प्रोडक्ट का अलग से डिटेल्स पास होगा। अब यहाँ पे देखिए हम लोग दूसरा प्रोडक्ट के लिए भी सेम चीज कर दिए। यहाँ पे हम लोगों का वैल्यू है सोफा और यहाँ पे price है टू थाउजेंड। ऐसे करके हम लोग सारे प्रोडक्ट के लिए कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए सारे लोग ये बाय नाउ बटन पे क्लिक करके प्रोडक्ट को ऐड करेगा, ऐसा तो नहीं होगा। कोई मान लीजिए ये प्रोडक्ट पहले देख लेगा फिर ये ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेगा, ऐसा भी हो सकता है। तो इसके लिए हम लोगों को सिंगल प्रोडक्ट पेज में ऐड टू कार्ट बटन के लिए सेम कोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोग ऊपर में PHP लिख लिए और नीचे हम लोगों का पूरा प्रोडक्ट को एक फॉर्म के अंदर रख लिए और जिसका मेथड हम लोग दे दिए पोस्ट। अब यहाँ पे देखिए हम लोग दे दिए बटन टाइप सबमिट और नेम ऐड टू कार्ट।
और यहाँ पे दो इनपुट टाइप हिडन ले लिए, जिसका आइटम नेम हम लोग दे दिए T shirt by Nike and price sixty. और यहाँ पे देखिए हम लोगों का पूरा प्रोडक्ट एक फॉर्म के अंदर है। एक बार आप लोग पूरा कोड देख लीजिए। अब हम लोग ये मैनेज कार्ट पेज में PHP कोड लिखेंगे। इसका पहले हम लोग चेक करेंगे सर्वर में जो डेटा आया है क्या वो रिक्वेस्ट मेथड पोस्ट से आया है। तो हम लोगों का मेथड था पोस्ट, तो हम लोगों का सारे डेटा पोस्ट मेथड से ही आएगा। तो अगर पोस्ट मेथड से डेटा आता है तो ये इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। अब हम लोग फिर से एक इफ ब्लॉक लेंगे और चेक करेंगे क्या कोई ऐड टू कार्ट नाम का कोई बटन क्लिक हुआ है। अगर हुआ है तो ये इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पे हम लोग चेक कर रहे हैं कि डॉलर पोस्ट मेथड में जो डेटा आया है क्या वो ऐड टू कार्ट नाम का बटन से ही आया है। कभी-कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि दूसरा कोई बटन दबाने पे डेटा पास हुआ है, तो हम लोग पहले उसको चेक कर रहे हैं। अगर दूसरा कोई बटन से डेटा आता है तो हम लोग उसे कार्ड में तो नहीं ऐड करेंगे। अब जब add to cart button click हुआ है तब चेक करो if is set dollar underscore session cart, यानी कार्ट नाम का कोई सेशन सेट है कि नहीं। तो पहले कार्ट नाम का तो कोई सेशन सेट नहीं होगा। हम लोग जब कार्ट नाम का सेशन में डेटा रखेंगे तब ये सेट होगा। तो पहले हम लोगों का सेशन सेट नहीं होगा, तो इसलिए इल्स ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा और इल्स ब्लॉक में हम लोग सेशन को सेट करेंगे, यानी सेशन में डेटा रखेंगे। तो हम लोग सेशन कार्ट का जीरो इंडेक्स में एक एरे को स्टोर करेंगे और इस एरे में जो डेटा हम लोगों का आया है उसे स्टोर करेंगे। तो एरे का आइटम नेम होगा डॉलर पोस्ट मेथड से जो आइटम नेम आया है उसका वैल्यू, एंड एरे का price होगा डॉलर पोस्ट मेथड से जो price आया है उसका वैल्यू, एंड quantity वन रहेगा। अब सेशन का जीरो इंडेक्स में स्टोर होने के बाद हम लोगों को एक स्क्रिप्ट शो कराना है, तो इसलिए echo script alert item added, यानी हम लोग एक अलर्ट शो करेंगे आइटम ऐड हो चुका है। अब अलर्ट शो होने के बाद ओके पे क्लिक करने पे हम लोग वापस प्रोडक्ट पेज में ही जाना चाहते हैं, तो इसलिए हम लोग ऐड करेंगे Windows location href product dot P H P. इस पे अलर्ट शो होने के बाद हम लोग वापस प्रोडक्ट पेज में ही चले जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए हम लोग सेशन को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन सेशन को यूज़ करने से पहले सेशन को स्टार्ट करना पड़ता है। तो हम लोग पेज के सबसे ऊपर में सेशन को स्टार्ट कर देंगे। तो अब हम लोग आउटपुट देख लेते हैं। इस बाय नाउ बटन पे हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है आइटम एडेड। अब हम लोग ओके पे क्लिक करेंगे तो ये फिर से प्रोडक्ट पेज में चला आया। अब हम लोग जब दूसरा प्रोडक्ट ऐड करेंगे तब हम लोगों का कार्ट नाम का सेशन सेट होगा, इसलिए इफ ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो हम लोग पहले क्या करेंगे, एक वेरिएबल लेंगे काउंट, और उसके बाद हम लोगों का सेशन में कितना आइटम है वो काउंट करेंगे। हम लोग यहाँ पे काउंट फंक्शन चला देंगे। तो पहली बार हम लोगों का प्रोडक्ट जब काउंट करेगा तो वन आएगा, और हम लोग कार्ट सेशन का काउंट इंडेक्स में, मतलब वन इंडेक्स में फिर से एक एरे को स्टोर कर देंगे। ऐसे करके हम लोग फिर से एक प्रोडक्ट जब ऐड करेंगे तब ये फिर से काउंट करेगा और तब टू आएगा, और हम लोगों का कार्ट सेशन का टू इंडेक्स में फिर से एक एरे स्टोर हो जाएगा। इस एरे में भी same item name, price and quantity रहेगा। और आइटम ऐड होने के बाद फिर से हम लोग एक स्क्रिप्ट एको करेंगे और एक अलर्ट शो करेंगे आइटम एडेड, और ओके पे क्लिक करने पे फिर से ये प्रोडक्ट डॉट पी एच पी पे चला जाएगा। अब मान लीजिए कस्टमर एक आइटम दोबारा ऐड करे तो अलर्ट शो होना चाहिए आइटम ऑलरेडी एडेड। तो इसके लिए हम लोग सेकेंड आइटम ऐड होने से पहले चेक करेंगे कि आइटम पहले से है कि नहीं। तो इसके लिए हम लोग एक एरे कॉलम उठा लेंगे। कहाँ से उठा लेंगे? सेशन कार्ड से। कौन सा कॉलम उठा लेंगे? आइटम नेम नाम का कॉलम, और इसको हम लोग माई आइटम्स नाम का एक वेरिएबल में रखेंगे। अब हम लोग एक इफ कंडीशन लगाएंगे और चेक करेंगे कि इन एरे, मतलब अभी अभी जो नया एरे आया है डॉलर पोस्ट मेथड से, उसका जो आइटम नेम है, क्या वो item name variable my items में मौजूद है? अगर है तो हम लोग एक अलर्ट शो कर देंगे कि आइटम ऑलरेडी एडेड। तो यहाँ पे देखिए अगर वो आइटम ऑलरेडी है तो हम लोग एक अलर्ट शो कर देंगे कि आइटम ऑलरेडी एडेड। और अलर्ट शो होने के बाद ओके पे क्लिक करने पे ये वापस प्रोडक्ट डॉट पी एच पी पे चला जाएगा। और अगर आइटम पहले से नहीं होगा तब क्या होगा? तब हम लोग प्रोडक्ट को ऐड कर देंगे। इसलिए हम लोग यहाँ पे एक एल्स लूप यूज करेंगे। तो पूरा एक कोड एक एल्स लूप के अंदर रहेगा, मतलब पहले से आइटम नहीं होगा तो ये आइटम ऐड हो जाएगा। चलिए एक बार हम लोग आउटपुट देख लेते हैं। अब हम लोग इस आइटम को कार्ट में ऐड करेंगे।
तो यहाँ पे दिखा रहा है आइटम एडिट। अब हम लोग दोबारा इस आइटम को ऐड करेंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है आइटम ऑलरेडी एडेड, मतलब इस बार आइटम ऐड नहीं होगा। लेकिन अब दूसरा आइटम को ऐड करके देखते हैं, आइटम एडेड। अब हम लोग माई कार्ट पेज को डिजाइन करेंगे। हम लोग पहले PHP को इंक्लूड कर देंगे और HTML का बेसिक सिंटैक्स लिख देंगे। यहाँ पे देखिए हम लोग एक स्टाइल शीट को लिंक किए, style new dot C S S. यहाँ पे हम लोग पहले वाला स्टाइल शीट भी यूज कर सकते थे, लेकिन हम लोग पहले भी एक कार्ड नाम का पेज डिजाइन कर चुके हैं, उसका डिजाइन कुछ अलग था। हम लोग इस बार कुछ अलग करना चाहते हैं, तो इसलिए हम लोग नया CSS लिए हैं। पहले हम लोगों का पेज का हेडर चाहिए, लेकिन अगर आप लोग देखें हेडर तो सभी पेज का सेम ही है, प्रोडक्ट पेज का, कार्ड पेज का, सिंगल प्रोडक्ट पेज का, तो हम लोग इसी को कॉपी करेंगे। तो इसी पेज पे हेडर लिखने से कोड बड़ा हो जाएगा और आप लोगों को समझने में मुश्किल होगा, तो इसलिए हम हेडर को अलग से लिखते हैं। तो हम लोग यहाँ पे क्या किए, हेडर डॉट PHP में पहले हम लोग PHP इंक्लूड कर दिए, फिर HTML का बेसिक सिंटैक्स लिख दिए और फिर हम लोग टाइटल दे दिए shopping card, और प्रोडक्ट पेज एंड बाकी सारे पेज में जिसको लिंक किए थे उसको लिंक कर दिए। बस हम लोग ये स्टाइल शीट चेंज कर दिए, style new dot C S S, और प्रोडक्ट पेज का जो हेडर था उसको कॉपी करके पेस्ट कर दिए और नीचे स्क्रिप्ट ऐड कर दिए। ये सब हम लोग पहले भी कर चुके हैं, फिर भी आप लोग एक बार कोड देख लीजिए। और प्रोडक्ट पेज का हेडर में एक्टिव क्लास था प्रोडक्ट, लेकिन हम लोगों का माई कार्ट पेज में एक्टिव क्लास होगा कार्ड। आप लोग पहले वाला कार्ड पेज का हेडर को देख सकते हैं, हम उसे कॉपी पेस्ट कर दिए। अब यहाँ पे देखिए हम लोगों का हेडर एंड फुटर के लिए स्टाइल शीट चाहिए, तो हम लोग ये जो style new dot C S S style sheet add किए, यहाँ पे हम लोग हेडर एंड फुटर के लिए स्टाइल लिखेंगे। तो हम लोग स्टाइल डॉट सी एस एस में जाएंगे और यहाँ से हम लोग हेडर और फुटर के लिए जितना CSS हम लोग लिखे थे उसको कॉपी कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हम लोग पहले से कॉपी कर रहे हैं और फुटर तक कॉपी करेंगे। यहाँ पे हम लोगों का फुटर यहाँ पे खत्म होता है, तो इसे हम लोग कॉपी करेंगे और स्टाइल न्यू CSS में जाके पेस्ट कर देंगे।
यहाँ पे हम लोगों का इतना सारा कोड, यहाँ पे हम लोगों का इतना सारा स्टाइलिंग नहीं चाहिए, बस हेडर और फुटर चाहिए। यहाँ पे हम लोग पूरा होम पेज के लिए जितना स्टाइलिंग किए थे उसको कॉपी कर लिए। इसके अंदर हम लोगों का हेडर और फुटर भी है, हम लोग इसलिए इसको पूरा कॉपी कर लिए। एक बार आप लोग इसे देख लीजिए। अब हम लोग माई कार्ट PHP पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए हम लोगों का हेडर PHP जो फाइल है उसको हम लोग अभी तक इंक्लूड तो नहीं किए, तो इसलिए हम लोग हेडर PHP फाइल को my cart dot P H P पे इंक्लूड कर देंगे। तो अब देखिए हम लोगों का my cart dot P H P page कुछ ऐसा दिखेगा। अब हम लोग ये ऊपर वाला पार्ट को डिजाइन करना चाहते हैं, तो हम लोग पहले एक डिव क्लास कंटेनर लेंगे और उसमें कुछ मार्जिन एंड पैडिंग ले लेंगे। फिर डिव क्लास कंटेनर के अंदर एक डिव क्लास रो लेंगे और फिर रो के अंदर एक डिव क्लास कॉलम ले लेंगे कॉल एल जी ट्वेल्व और उसके अंदर एक हेडिंग ले लेंगे प्रो कार्ड। तो अब हम लोगों का पेज कुछ ऐसा दिखेगा। अब हम लोग इसे कुछ स्टाइलिंग करेंगे। तो हम लोग कॉल एल जी ट्वेल्व क्लास के साथ क्लास ऐड करेंगे टेक्स्ट सेंटर, इससे हम लोगों का टेक्स्ट सेंटर में आ जाएगा। बॉर्डर राउंडेड, बीजी लाइट, इससे Background कलर लाइट हो जाएगा एंड कुछ मार्जिन ले लेंगे। अब हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब यहाँ पे देखिए हम लोग प्रो कार्ड के पहले एक आइकॉन चाहते हैं, तो हम लोग फॉन्ट ऑसम वेबसाइट में जाकर कोई भी आइटम ले सकते हैं, लेकिन हम लोग ये जो आइकन है हम लोग पहले भी यूज कर चुके हैं। ये जो हेडर में कार्ड है उसका पहले भी सेम आइकन है, तो हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोग आइकन के लिए इतना यूज करेंगे और इसके अंदर हम लोग प्रो कार्ड लिख देंगे। तो हम लोगों का पेज कुछ ऐसा दिखेगा।
अब हम लोग इसमें एक टेबल चाहते हैं जिसमें सारा प्रोडक्ट ऐड होगा। तो हम लोग बूटस्ट्रैप के वेबसाइट में जाएंगे और क्लिक करेंगे गेट स्टार्टेड और यहाँ पे हम लोग कंटेंट में जाके सिलेक्ट करेंगे टेबल। तो यहाँ पे टेबल का बहुत सारा डिज़ाइन चला आएगा। हम लोग पहले वाले को सिलेक्ट कर लेंगे। अब हम लोग हमारा कोड में आएंगे और यहाँ पे एक डिव लेंगे कॉल एल जी नाइन
और इसके अंदर हम लोग टेबल को पेस्ट कर देंगे। तो अब हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग टेबल हेडर के अंदर जो लिखा है उसे चेंज करेंगे। पहले वाला टेबल हेडर में रहेगा सीरियल नंबर, दूसरे में आइटम नेम, तीसरे में आइटम price एंड चौथा में quantity. हम लोग और एक टेबल हेडर को कॉपी कर लेंगे और नीचे पेस्ट कर देंगे और इसके अंदर कुछ नहीं रहेगा। अब हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग टेबल बॉडी के अंदर ये जो टेबल रो है ये सब हटा देते हैं एंड टेबल हेड को एक क्लास दे देते हैं text centre and also table body को एक क्लास दे देते हैं टेक्स्ट सेंटर। अब हम लोग टेबल बॉडी के अंदर PHP कोड लिखेंगे। हम लोग यहाँ पे एक फॉर ईच लूप चलाएंगे। हम लोग यहाँ पे सेशन कार्ड का जो इंडेक्स और वैल्यू आएगा वो हम लोग की में और वैल्यू में पास कर रहे हैं। तो यहाँ पे हर एक वैल्यू डॉलर की में एंड डॉलर वैल्यू में पास होगा। डॉलर की में इंडेक्स स्टोर होगा एंड डॉलर वैल्यू में एरे स्टोर होगा। चलिए एक बार हम लोग मैनेज कार्ड PHP पे जाके देख लेते हैं। हम लोगों का सेशन कार्ड का जो जीरो इंडेक्स है ये की में स्टोर होगा एंड ये एरे जो है ये डॉलर वैल्यू में स्टोर होगा। अब एक एक करके जब वैल्यू आएगा हम लोग उसे एक टेबल में प्रिंट करा देते हैं। तो हम लोग एको कराएंगे और एक टेबल रो लेंगे और टेबल रो के अंदर टेबल डाटा वन ले लेंगे। ये वन हम लोगों का सीरियल नंबर है। दूसरा कॉलम में हम लोग स्टोर कराएंगे डॉलर वैल्यू का आइटम नेम एंड तीसरा कॉलम में हम लोग स्टोर कराएंगे डॉलर वैल्यू का price और चौथा कॉलम में हम लोग एक इनपुट टाइप नंबर ले लिए। यहाँ पे हम लोग एक क्लास दे दिए टेक्स्ट सेंटर और इसका वैल्यू होगा डॉलर वैल्यू का quantity एंड इसका मिनिमम वन एंड मैक्सिमम टेन हम लोग सेट कर दिए। और पांचवा कॉलम में हम लोग एक बटन ले लेंगे जिसका नाम हम लोग दे दिए रिमूव आइटम, जिसका क्लास होगा B T N, B T N S M, B T N outline danger, जो हम लोगों का रिमूव बटन होगा। अब चलिए इसका आउटपुट देख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम लोगों का एरर आया है। ये एरर क्यों है पता है? क्योंकि हम लोगों का टेबल में कोई आइटम नहीं है और टेबल में आइटम नहीं है मतलब टेबल सेट नहीं है। अब हम लोग पूरा PHP कोड को एक इफ कंडीशन के अंदर रखेंगे। हम लोग फॉर ईच के पहले एक इफ कंडीशन लगाएंगे। इफ इस सेट सेशन कार्ड, मतलब सेशन कार्ड सेट होगा तब इतना सारा प्रिंट होगा, मतलब आइटम जब कार्ड में ऐड होगा तब वो आइटम प्रिंट होगा, नहीं तो कुछ नहीं प्रिंट होगा। अब देखिए हम लोगों का पेज ऐसा दिख रहा है। अब हम लोग इसमें आइटम ऐड करेंगे।
अब देखिए हम लोगों का एरर तो नहीं आ रहा है, लेकिन हम लोगों का प्रोडक्ट भी ऐड नहीं हुआ। ये क्यों हुआ पता है? क्योंकि हम लोग यहाँ पे सेशन तो यूज़ किए, लेकिन हम लोग पहले सेशन को स्टार्ट नहीं किए। तो हम लोगों का पहले सेशन को स्टार्ट करना है। तो हम लोग एक काम करते हैं, हेडर डॉट पी एच पी पे हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग हेडर डॉट पी एच पी में जाएंगे और यहाँ पे PHP के अंदर सेशन को स्टार्ट कर देंगे। हम लोग बाद में सेशन को हेडर डॉट पी एच पी में फिर से यूज़ करेंगे, क्योंकि हम लोगों का कार्ड के बगल में वन टू थ्री शो कराना है। हम लोग हेडर डॉट पी एच पी को माई कार्ड डॉट पी एच पी में इंक्लूड कर चुके हैं। हम लोग एक सेशन एक पेज में दो बार स्टार्ट नहीं कर सकते, तो इसलिए हम लोग माई कार्ड PHP में अगर फिर से स्टार्ट करें तो ये हम लोगों को एरर दिखाएगा। इसलिए हम लोग एक बार में हेडर डॉट पी एच पी में सेशन को स्टार्ट कर दिए। तो अब देखिए हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब यहाँ पे देखिए हम लोगों का सीरियल नंबर वन टू थ्री फोर ऐसे शो होना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग माई कार्ड में जाएंगे और यहाँ पे फॉर इस लूप के अंदर एक वेरिएबल ले लेंगे एस आर, जिसका वैल्यू होगा की प्लस वन, और यहाँ पे हम लोग वन को हटा के एस आर को प्रिंट कर देंगे। तो पहले बार जब एरे का जीरो इंडेक्स आएगा तब की में स्टोर होगा जीरो, तब एस आर का वैल्यू होगा जीरो प्लस वन यानी वन। दूसरी बार जब की का वैल्यू वन आएगा तब एस आर का वैल्यू होगा टू। ऐसे करके हर बार एस आर का वैल्यू एक बढ़ता जाएगा। अब देखिए वन के बाद टू आया।
हाय, तो मैं आशा करता हूँ आप लोग इसके साथ साथ यह तक कंप्लीट कर लिया होगा। क्या आप जानते हो Pro School फेसबुक इंस्टाग्राम में भी फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड करता है, ताकि आप लोग हर सुबह कुछ नया सीख पाओ। तो अगर आप लोग Pro School के साथ जुड़ना चाहते हो, मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक में जाके फॉलो कर सकते हो। तो चलिए अब नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं।
अब हम लोग चाहते हैं ये रिमूव बटन पे क्लिक करने पे ये रो डिलीट हो जाए। उसके लिए हम लोग माई कार्ड में जाएंगे और रिमूव बटन को एक फॉर्म के अंदर रखेंगे।
फॉर्म एक्शन होगा manage cart dot P H P, method होगा पोस्ट, और रिमूव बटन क्लिक करने पे manage cart dot P H P में जो वैल्यू पास होगा वो है आइटम नेम। तो इनपुट टाइप रहेगा हिडन, नेम आइटम नेम, और वैल्यू जो पास होगा वो होगा डॉलर वैल्यू आइटम नेम। अब हम लोग manage cart dot P H P में जाएंगे और इसके अंदर इफ कंडीशन के अंदर एक और कंडीशन लेंगे, if is set dollar post remove item, यानी रिमूव आइटम बटन क्लिक होने पे डॉलर पोस्ट मेथड से अगर कोई डेटा आया है तब एक कंडीशन एग्जीक्यूट होगा। तो हम लोगों का रिमूव बटन अगर क्लिक होता है तब एक कंडीशन एग्जीक्यूट होगा। तो हम लोग पहले क्या करेंगे, for each session card as key equals to value, यानी हम लोगों का सेशन कार्ड में जो एरे स्टोर है उसका इंडेक्स की में स्टोर होगा एंड एरे वैल्यू वैल्यू में स्टोर होगा। अब पूरा एरे को हम लोग वैल्यू में स्टोर करा लिए। अब चेक करो if value item name equals to post item name, मतलब हम लोगों का एरे में जो आइटम नेम है और अभी अभी पोस्ट मेथड से जो रिमूव बटन क्लिक करने पे जो आइटम नेम आया है, क्या वो दोनों सेम है? अगर सेम होता है तो अनसेट सेशन कार्ड की, मतलब वो पूरा एरे इंडेक्स डिलीट कर दो। अब डिलीट करने के बाद क्या होगा, मान लीजिए आपके कार्ड में तीन आइटम है, आप लोग एरे का जीरो इंडेक्स डिलीट कर दिया। अब इस एरे को फिर से रीअरेंज तो करना पड़ेगा, तो उसके लिए dollar underscore session card equals to array values dollar underscore session card, ये हम लोगों का एरे को फिर से रीअरेंज कर देगा। मतलब वन इंडेक्स को जीरो इंडेक्स पे ले जाएगा और टू इंडेक्स को वन इंडेक्स पे ले जाएगा। अब आइटम रिमूव होने के बाद हम लोग एक अलर्ट शो कर देंगे आइटम रिमूव्ड, और ओके पे क्लिक करने पे वापस वही my cart dot P H P पे ही रहेगा। तो इसलिए हम लोग विंडो लोकेशन दे देंगे my cart dot P H P. तो अब यहाँ पे देखिए हम लोग फर्स्ट आइटम को रिमूव करेंगे तो यहाँ पे अलर्ट शो कर दिया आइटम रिमूव्ड। हम लोग ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए हम लोगों का फर्स्ट आइटम जो था वो रिमूव हो गया। अब हम लोगों को फाइंड करना है टोटल, तो हम लोग my cart dot P H P में जाएंगे और यहाँ पे जाके यहाँ पे PHP के बाद हम लोग ले लेंगे total is equal to zero, क्योंकि पहले जब प्रोडक्ट ऐड नहीं होगा तब टोटल प्राइस ज़ीरो होगा। और यहाँ पे हम लोग ले लेंगे total is equal to total plus dollar value of the price, यानी हर बार टोटल के साथ नया प्रोडक्ट जो आएगा उसका प्राइस ऐड होगा। अब हम लोग नीचे जाएंगे और यहाँ पे हम लोग एक डिव लेंगे Div class col L G three, क्योंकि टोटल कॉलम ट्वेल्व होता है और पहले से हम लोग नौ कॉलम ले चुके हैं, तो इसलिए div class col L G three. और इसके अंदर हम लोग एच फोर टैग में लेंगे टोटल और एच फाइव टैग में हम लोग टोटल का जितना price होगा वो प्रिंट कराएंगे और एच फाइव टैग का क्लास होगा टेक्स्ट राइट। तो अब हम लोगों का पेज कुछ ऐसा दिखेगा। अब हम लोग इसका Background कलर सेट करते हैं। तो हम लोग इसको एक डिव के अंदर रखेंगे और जिसका क्लास होगा बॉर्डर बीजी लाइट राउंडेड और हम लोग पैडिंग ले लेंगे पी फोर। अब हम लोगों का आउटपुट ऐसा दिखेगा। अब हम लोग यहाँ पे एक बटन चाहते हैं, तो हम लोग एच फाइव टैग के बाद एक फॉर्म लेंगे और फॉर्म के अंदर हम लोग एक बटन ले लेंगे और बटन का क्लास हम लोग दे देंगे B T N, B T N primary, B T N block. तो हम लोगों का आउटपुट कुछ ऐसा दिखेगा। अब हम लोग बटन को नीचे लाने के लिए बी आर टैग का यूज़ करेंगे, तो हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग यहाँ पे रेडियो बटन चाहते हैं, तो हम लोग गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम पे जाके सर्च करेंगे रेडियो, तो ऐसा एक पेज आएगा। यहाँ से हम लोग रेडियो बटन को कॉपी कर लेंगे और हम लोगों का फॉर्म के अंदर बटन के ऊपर पेस्ट कर देंगे। तो अब हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग ये नाम चेंज कर देते हैं, तो हम लोग नाम यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी और डेबिट कार्ड कर देंगे। तो हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। हम लोग अब इस बटन को थोड़ा नीचे लाते हैं, तो बटन के पहले हम लोग एक बी आर टैग ऐड करेंगे। अब हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग इसमें फुटर ऐड करना चाहते हैं, तो हम लोग फुटर पहले भी बना चुके हैं, तो हम लोग प्रोडक्ट डॉट पी एच पी में जाएंगे और यहाँ से नीचे जाकर हम लोग पूरा फुटर को कॉपी कर लेंगे। इस पूरा फुटर को हम लोग कॉपी कर लेंगे और हम लोगों का माई कार्ड पी एच पी में बॉडी का नीचे जाकर पेस्ट कर देंगे। तो हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग फुटर को थोड़ा नीचे लाते हैं, तो हम लोग फुटर के पहले पाँच बी आर टैग ऐड कर देते हैं। अब हम लोगों का पेज ऐसा दिखेगा। अब हम लोग चाहते हैं हम लोगों का कार्ड में जितना प्रोडक्ट रहेगा वो यहाँ पे हेडर में कार्ड के बगल में शो करे, तो हम लोग हेडर डॉट पी एच पी में जाएंगे और हेडर डॉट पी एच पी में जाकर हम लोगों का जहाँ पे कार्ड सेक्शन है लॉगिन के नीचे हम लोग वहाँ पे पी एच पी कोड लिखेंगे।
तो हम लोग एक वेरिएबल लेंगे count is equal to zero. If is set session cart, मतलब अगर सेशन कार्ट सेट होगा तो dollar count is equal to count session cart, मतलब काउंट करो सेशन कार्ट में कितना आइटम है। जितना आइटम होगा उसका वैल्यू डॉलर काउंट में स्टोर होगा और हम लोग इसी डॉलर काउंट को कार्ट के बगल में प्रिंट कर देंगे। हम लोग नीचे जाएंगे, हम लोग नीचे यहाँ पे कार्ट पे, हम लोग यहाँ पे कार्ट के बगल में PHP में कोड लिखेंगे इको डॉलर काउंट, मतलब डॉलर काउंट का जो वैल्यू होगा वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। अब देखिए कार्ट के बगल में वन आ गया। अब ये जो कार्ट के बगल में टोटल प्रोडक्ट है ये बस कार्ट पेज में तो नहीं शो होना चाहिए, ये प्रोडक्ट पेज में भी शो होना चाहिए, ये होम पेज में भी शो होना चाहिए। तो हम लोग हर पेज में कोड को कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। तो हम लोग हेडर डॉट PHP से इतना कोड को कॉपी कर लेंगे और हम लोगों का प्रोडक्ट डॉट PHP में जाकर जहाँ पे कार्ट सेक्शन है वहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे एंड इसको भी कॉपी कर लेंगे और प्रोडक्ट डॉट PHP में जाकर कार्ट के बगल में जाके पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिए कि हम लोग यहाँ पे सेशन को यूज़ तो कर रहे हैं, लेकिन हम लोग पहले इस सेशन को स्टार्ट नहीं किए। तो हम लोग प्रोडक्ट डॉट PHP में भी सेशन को स्टार्ट कर देंगे। अब देखिए प्रोडक्ट पेज में भी कार्ट में कितना आइटम है वो दिख रहा है। तो हम लोग सिंगल प्रोडक्ट पेज में भी जाके सेशन को स्टार्ट कर देंगे और यहाँ पे कार्ट सेशन में PHP कोड को कॉपी करके पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे कार्ट के बाद डॉलर काउंट को एको कर देंगे। तो अब हम लोगों का सिंगल प्रोडक्ट पेज में भी कार्ट में कितना आइटम है वो दिखेगा। ऐसा ही करके होम पेज में भी हम लोग कॉपी पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों का shopping card page बन गया। हम लोग यहाँ से प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं, हम लोग यहाँ से भी प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं। तो हम लोगों का कार्ट में देखिए तीन आइटम आ गया और इसका टोटल यहाँ पे आ गया। अब हम लोग किसी आइटम को रिमूव भी कर सकते हैं।
तो इस वीडियो से अगर आप लोगों को कुछ सीखने को मिलता है तो लाइक कमेंट करके हमारे उत्साह ज़रूर बढ़ाइए और किसी का मदद के लिए इस वीडियो को आप लोग शेयर भी कर सकते हो। और ऐसे ही बहुत सारे वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल करके Pro School के साथ जुड़े रहिए। Thank you.